Kashir, एहसास कश्मीर का।
आदाब नाजरीन, रूबरू के आज के शुमारे में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं आपकी मेज़बान शाफिया रियाज।
और मैं हूं आपकी मेज़बान आसिमा महराज।
नाजरीन, आज हम उस जगह पर आए हैं जिसे लोग एलओसी के नाम से जानते हैं
और इस सेक्टर को मच्छल भी कहा जाता है।
हर एक की नज़र में यहाँ के लोगों की ज़िंदगी और यहाँ का माहौल बदलता रहता है
और रोज़ ज़िंदगी और मौत के बीच में ये लोग झुलसते रहते हैं।
तो नाजरीन, आज हम आए हैं इन्हीं लोगों के बीच जानने कि इनकी ज़िंदगी का बसर कैसे होता है।
तो आइए नाजरीन, जानते हैं इनसे इनकी हालाती ज़िंदगी के बारे में।
हमने अपनी ज़िंदगी आंख बंद कर गुजारा, क्यों हमारी की तरफ जो ये मच्छल एरिया है ना, इसकी तरफ किसी ने देखा नहीं है अभी तक। खाली हमने जिया, हमको पता है क्या हम सच बोलेगा, इसमें कोई ये नहीं कि अगर आर्मी इधर नहीं होगा हमारा ज़िंदगी भी नहीं है। हमारा एमएलए साहब आया, उन्होंने अपनी तरफ देखा, हमारे तब तक बोला वोट दे दो, वोट दे दो, हम ये करेगा, बाद में किसी ने कुछ नहीं देखा। और हमारा नौजवान लड़का बहुत इधर, अगर उनको ये आर्मी कभी हौसला अफजाई करता है, कभी खिलाता है, कभी वो वॉलीबॉल, कभी कुछ कभी कुछ इनाम देता है, तो उनका थोड़ा दिल बैठ जाता है। नहीं तो हमारा लड़का भी बहुत इधर बेकार है, पढ़ा लिखा है। तो हमारी ज़िंदगी में एक चीज़ का हम मोदी जी का शुक्रगुजार है, जब से मोदी जी ने ये थोड़ा इसमें किया, इसमें थोड़ा रोड का हमारा बना। बाकी बिजली हमारा तीन गांव है, डप्पल, मिश्री बैग, कटवाड़ा। एक बार एक आया था जब हुकूमत था, उसने बोला आप अपने बच्चों को शाम का रखो, हम आपको लाइट दे देगा। पोल बिछा के रखा, तो हमने बच्चों को दूर बिठाया, बोला टच नहीं करना, कोई पावर में लग जाएगा। तब तक चार साल हो गए, अभी तक कोई टच नहीं हुआ, कोई लाइट नहीं आया डप्पल, मिश्री बैग और कटवाड़ में।
युस हज़ यह सोर यह मचल सेक्टर यह फार फलक इलाका दूर दराज इलाका यह वारियाह मसाइलो सत वारियाह मुश्किलातो सत वनकस हेन आमुत। अगर अस करो ये हालात ज़िंदगी पे कत, ये वारियाह मसाइल अस। अगर अस इलेक्ट्रिसिटी हज कत करो वह हज़ वोत कह। अगर हेल्थच कत करो सह हज़ ज़ीरो। अगर एजुकेशन कत करो अस वुन तह पता कह कि एजुकेशन अगर ये एजुकेशन तो मगर सह वारियाह वीक, स्टाफच हज़ कमी, वारियाह मामलात हज़। अस हज़ यही गुजारिश करान कि आला हुकामत तान कि सह युस वुनिक तान अस पनन ज़िंदगी गुजार, वुनिक तान यम सान एन वाल पुज यमन गो यह सख्ती, यह मसाइल आसुन कह। तो मे हज़ यही गुजारिश आला हुकामत तान, तुहंदि वसात सत छुस बह आला हुकामत यही गुजारिश करान कि युस सोर मच्छल यह हज़ फार फलक इलाक, योर छुन कह दिवान तवज्जो। अस हज़ रेत ज़ हज़ रूद अस, पत येल्ल शीन पे सुबह रेत पत छुन योर हेवान कह नाव। अद वुनियुक ताम युस गौरमेंट I अस करिक हर हमेशा नज़र अंदाज। चाहे कुस त गौरमेंट आव या एम एल ए साहब आए या तो कह मिनिस्टर आव तो सारी हालात सारी मसाइल बूझ वुनियुक ताम कस कि अस यही इंशाअल्लाह उमेद अस उमेद युस यह रूबरू जाए प्रोग्राम कि अत वसात सत तो सारी मसाइल इलाकुक मसले तो यह गि हल।
रोशन हुए शम्मा जलने लगे परवाने, आगाज़ बिस्मिल्लाह से अंजाम खुदा जाने। हालात ज़िंदगी हम भी आज उनतालीस साल के हुए हैं। हमने हमने अपनी ज़िंदगी में जैसे शुरू में हालात है वैसे आज भी है। ये इलाका बहुत ही बिछड़ा हुआ इलाका है। यहाँ पर जो तरक्की होनी चाहिए थी वो अभी तक नहीं हो पाई। बस हमारे माँ बाप भी गुजर गए, उनके दिलों में बहुत सारे अरमान थे, लेकिन उनके साथ भी जो जैसे ना नाइंसाफ़ी हो चुकी है वैसे ही हम हमें भी यही नज़र आ रहा है कि हमारे साथ भी वही नाइंसाफ़ी अभी भी हो रही है। हम भी अपने इस अपने मुल्क में हर जगह घूमे हैं, ये नहीं कि हमने बस सिर्फ मचल ही देखा। हम में से भी बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने पूरा अपना मुल्क देखा है, जो वहाँ पर उनके आसा आसान उनके सहूलियत मिलती है या उनके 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 साथ जो हो रहा है वो हमारे साथ इस इलाके में नहीं हो पा रहा है। चाहे रोड हो चाहे बिजली हो, सत्तर साल के बाद हमें एक ही गांव में अभी बिजली देखी है, नौ गांव अभी भी ऐसे ही पड़े हैं। अब हमारी हालत ज़िंदगी क्या बताएं, अपनी कहानी क्या सुनाए आपको। अभी भी हम लकड़ी लकड़ी लाते हैं, जो पुराने लोग करते थे, लकड़ी लाते थे और उसको जलाते थे रा, रात में, फिर उससे अपनी रोशनी का इस्तेमाल करते थे लकड़ी से। आज भी हमारे गांव में सिर्फ प्रॉपर मचल में ही बिजली है, बाकी गांव ऐसे ही पड़े हैं। लेकिन सुना है कि हर जगह वो बोलते हैं कि हमने बिजली पहुंचाई है, लेकिन आज तक हमने वो बिजली नहीं देखे। पोल तो देखे हैं, लेकिन तार भी देखे हैं, लेकिन अभी बिजली का नामो निशान नहीं है। हम भी बाकी लोगों के साथ वैसे ही होते जैसे वो तरक्की करते हैं। हमारे अरमान बहुत थे, लेकिन आज तक हमारे अरमान को पूरा नहीं कर पाया कोई। बस ये क्या सुनाए आपने दिली कहानी। हम वैसे हैं जो हमारे माँ बाप करके गए हैं, वैसे हम चाहते हैं हम तरक्की करें, किस तरीके से हमारे बच्चे पढ़ते, जब उनको रोशनी नहीं है वो क्या पढ़ेंगे। सिखाने जब उनके पास स्टाफ उतना है नहीं, या आगे जाके वो पढ़ लेते, उनके पास वो उतना माल मवेशा नहीं है जो आगे जाके वो कुछ पढ़ सके।
मैं खुद एक ग्रेजुएट इस वक्त आपके सामने हूँ और यहाँ पे बीकन में रोड के साथ काम कर रहा हूँ। यहाँ के लोगों के जो मुश्किलात है ये कहने के काबिल नहीं है, क्योंकि यहाँ बिजली के खंभे गाड़ दिए गए हैं लेकिन बिजली नहीं है। हेल्थ के सेंटर बनाए गए हैं, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि यहाँ इतने मतलब इस सदी में यहाँ पे एक फैमिली डॉक्टर की मौजूदगी नहीं हुई है आज तक। ये दूर दराज इलाका जो नौ हलकों पे मुश्तमिल है, यहाँ के लोग क्या जानेंगे कि इस इलाके में क्या क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि ये इलाका जो है इसमें मच्छल, पुशवारी, दुद्दी, रिंग बाला है, रिंग पाइन है, चोटीवारी बाला है, टीसेंट है, कटवार है, मिस्री बैक है। यहाँ एक इलाका, ये एक गांव वाहिद गांव है जो यहाँ बिजली देख रहा है। यहाँ स्कूल तो है लेकिन स्कूल में स्टाफ भी है, लेकिन गैर मौजूदगी की वजह से यहाँ के हुकूमत ने उन स्टाफ की वजह से स्टाफ को तवज्जो नहीं दिया है। स्टाफ तो है लेकिन बच्चे भी स्कूल में नहीं जा रहे हैं। उनकी गलती क्या है कि कोरोना की वजह से आजकल बच्चों को जंगलों में पढ़ाया जाता है, लेकिन यहाँ कोरोना का नामो निशान भी नहीं था, तो जिसकी वजह से यहाँ के लोग बहुत सारे मुश्किलात का सफ़र कर रहे हैं। हेल्थ डिपार्टमेंट हो, यहाँ पे आप खुद देख रहे हो, तहसीलदार का ऑफिस आपके सामने देखा जा रहा है जो अभी तक बंद पड़ा है। तो आप यहाँ के लोगों का आप देख लीजिए, इन लोगों के साथ क्या क्या सलूक किया जाता होगा। मैं रूबरू की टीम के साथ बहुत सारे मतलब सवालातों के जवाबात देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन एक बात मैं और भी कहना चाहता हूँ, यहाँ जो भी बना है, यहाँ कम से कम बीस परसेंट जो है वो मुलाजिम है। यहाँ हमारे इस इलाके में आज कम से कम मैं आपको कहता हूँ, मेरे साथ जिन्होंने ग्रेजुएशन की है, कम से कम चालीस परसेंट के आसपास यहाँ ग्रेजुएट, बीएड, ट्वेल्थ पास और मैट्रिक पासों की कोई बात ही नहीं है। हुकूमत यहाँ के लोगों की तरफ कोई तवज्जो तो नहीं दे रही है। बाकी मैं इससे अलावा क्या कह सकता हूँ आपको, आपने खुद भी देखा है, यहाँ के लोगों की ज़बानी भी सुना है, यहाँ बहुत सारे मुश्किलात है। सबसे जो मेरा मेन पॉइंट है, आपको इस रूबरू की टीम की वसासत से हुकूमत तक मैं ये पहुँचाना चाहता हूँ, खास कर से हेल्थ, ये तहसीलदार का ऑफिस यहाँ पे खड़ा है, यानी कि जितने भी मुलाजिम है यहाँ खुद ड्यूटी नहीं दे रहे, ऑफिस तो है लेकिन मुलाजिम गायब है। और बिजली का मैं कह रहा हूँ, रोशनी, आज इस सदी में रोशनी के बिना लोग जो लोग जी रहे हैं उन लोगों का क्या हाल होगा। आज देख लीजिए आप, मोबाइल फोन, इंटरनेट पे बच्चे आज सब जगह सबक मतलब अपना स्कूल का सबक पढ़ते हैं, तो हम लोग उससे भी अभी बेखबर है। हम लोगों को पता नहीं है इंटरनेट क्या है। एज ग्रेजुएट मैं बोल रहा हूँ, मुझे पता नहीं है इंटरनेट क्या है। जो कुछ मैंने इससे पहले सुना है वही मुझे पता है, लेकिन आज अगर देखा जाएगा तो यहाँ के बच्चों को इंटरनेट के बारे में कोई पता नहीं। उसके बारे के आप लीजिए कुपवाड़ा का, अगर छः साल का बच्चा होगा उसको इंटरनेट के मुतल्लिक कोई भी क्वेश्चन करो वो उसका जवाब देने के लिए तैयार है।
बच्चे पढ़ना चाहते हैं लेकिन इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, तो फिर पिछले सत्तर सालों में मच्छिल सेक्टर में हुआ क्या डेवलपमेंट?
सत्तर साल से ये तो गवर्नमेंट ऐसी थी, गवर्नमेंट ने यहाँ की और तवज्जो नहीं दिया।
गवर्नमेंट ने तवज्जो नहीं दिया। हम लोग एमएलए की बात नहीं करेंगे, हम लोग खुद गलत है। हम लोगों ने गलत इंसानों को वोट दिया, उन्होंने हम लोगों को गलत ही वापस दे दिया। ये मैं एमएलए के ऊपर गुस्सा नहीं कर सकता हूँ, लेकिन ये हम लोगों की गलती है। हम लोगों का डीडीसी बना है, हम लोगों का बीडीसी बना है, वो लोग तो यहाँ इस गाँव की तरफ कोई तरक्की का कोई उनका जहन ही नहीं है। मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ रूबरू की इस टीम को, हम लोग मजदूरी करते हुए, एज ग्रेजुएट मैं खुद बोल रहा हूँ, मैं मजदूरी करता हूँ, उसके लिए भी मुझे सिफारिश मंगानी पड़ती है डीडीसी की, बीडीसी की। हम लोग यहाँ जितने भी मेरे साथ ये पूरे मेरे भाई हैं, बेरोजगार नौजवान है, कम से कम चालीस परसेंट मैंने आपको कसम से बोला है, जो बेरोजगार लोग पड़े हैं, बेरोजगार ग्रेजुएट है, ट्वेल्थ पास है, बीएड करके है, सब मेरे साथ आप आ जाइए, मैं आपको दिखाऊंगा वो पूरे रोड पे काम करते हैं या फौज के साथ। अगर यहाँ पे फौज का ये दारोमदार नहीं होगा तो यहाँ के ये बेरोजगार जो नौजवान है जिन्होंने अपनी तालीम हासिल की, बिल्कुल भूखे मर जाएंगे, ये मैं वसूख से कह सकता हूँ आपको। तो आजकल हम लोगों के साथ और एक नाइंसाफी है, यहाँ के लोगों को मजदूरी नहीं मिल रही है। कुपवाड़ा से लोग आ रहे हैं, क्रालपोरा से आए हैं, कलारू से आए हैं, सरकुली से आए हैं, लोलाब से आए हैं, वो लोग यहाँ पे मजदूरी कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों को जगह नहीं मिल रही है। सिवाय ऊपर वाले के सहारे हम लोगों का कोई सहारा नहीं है।
ये वो इलाका है जो ज़िला हेडक्वार्टर से तकरीबन 48 किलोमीटर दूरी पर वाक़ है। तो यहाँ के हालात बहुत सारे हैं, जैसे कि यहाँ पे ज़िला हेडक्वार्टर से 48 किलोमीटर दूरी पर वाक़ है। तकरीबन जैसे विंटर का मौसम आ जाता है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात हो जाते हैं। जैसे कि एक इंसान को बुनियादी हुकूक मिलने चाहिए, वो यहाँ पे महरूम, वो लोग यहाँ पे महरूम हैं। बुनियादी हुकूक की अगर हम बात करें, जैसे उसमें बिजली आता है या पानी वगैरह, उसमें से अहम पॉइंट जो इस वक्त बच्चे पढ़ पाते, पीडीडी का मसला है, वो यहाँ पर है ही नहीं। पिछले सत्तर सालों की अगर हम बात करें, मुल्क सत्तर साल हुए हैं, आज़ाद होने को हो चुके हैं, लेकिन अभी तक हमने बिजली यहाँ पर देखी नहीं है। पिछले साल जो इनाग्रेशन हुआ था, डी सी कुपवाड़ा ने खुद की थी इस पर इनाग्रेशन, लेकिन अगर है बिजली वो न होने के बराबर है।
सत्तर साल हुए हमारे मुल्क को आज़ाद हुए। अब रही बिजली की बात, बिजली उनको पता थे, हमारे जितने भी मिनिस्टर साहिबान आए यहाँ पर, उन्होंने अपना मकसद तो किया, लेकिन जो हमारे साथ वादे किए वो अभी तक पूरे नहीं हो पाए। बिजली क्यों नहीं है उनको पता था, अगर हम उनको होशियार करेंगे, उनको रोशनी देंगे, ताकि ये भी आगे जाके बढ़ सकते हैं, कुछ बन सकते हैं। उन्होंने समझे थे कि ये अंधे हैं, अंधे ही रहेंगे, बहरे हैं तो बहरे ही रहेंगे, लेकिन अल्लाह के पास उनको जवाब तो देना ज़रूरी है। उन्होंने हमारे साथ हद से ज़्यादा नाइंसाफ़ी की है, इसीलिए हमें हमें बिजली नहीं दी गई।
मच्छल की तरक्की कैसे परवान चढ़ेगी जबकि यहाँ रोज तशद्दुद होता रहता है।
पहले 2005 में, 2006 में जब गोलाबारी होता था तो हमारा ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मुश्किलात होता, तो कभी कोई नुकसान भी उठाना पड़ता था। अभी थोड़ा हमारा एक दो तीन साल से पीढ़ी आ गई इधर, मगर उस पीढ़ी से हम थोड़ा राहत लेता है और थोड़ा सीज फायर भी हुआ, उससे भी थोड़ा कमी हुआ। क्या वो पीढ़ी थोड़ा हमारा और बढ़ाना चाहिए, जो पीढ़ी यहाँ दिया सेफ्टी के लिए वो थोड़ा और बढ़ाना और उनका रिपेयर होना चाहिए। उनका रिपेयर भी अभी नहीं हुआ, खाली बना बना के रखा है, तो अभी उसका रिपेयर पूरा नहीं हुआ। तो पहले से अभी थोड़ा गोलाबारी में थोड़ा कमी आया, उससे थोड़ा हम अभी राहत लेते हैं।
यहाँ तो हम गोलाबारी की बात करें तो यहाँ तो ज़बरदस्त गोलाबारी हो होती जा रही है। पिछले दो पाँच दो पाँच सालों से बहुत गोलाबारी हो रही थी। अब तो कुछ बैंकर्स यहाँ पे दिए, कम्युनिटी बैंकर्स, वो तो खस्ते हुए हैं, अभी उनका कोई ना फिटिंग है ना कुछ है। लोग उसमें अगर गोलाबारी होती है तो लोग उनमें सहारा लेते थे, लेकिन वो बैठने के काबिल ही नहीं है। और अगर गवर्नमेंट हमें और कम्युनिटी बैंकर्स हर घर में देते, ये हमें बेनिफिट रहता था। अगर हम कम्युनिटी बैंकर से अपना जान बचा सकते हैं। जब गोलाबारी आते हैं तो हम कहाँ जा सकते हैं? यहाँ तो कहीं जाने की जगह ही नहीं है, कहाँ छुपने की कोई जगह ही नहीं है गोलाबारी के बारे में। जब गोलाबारी आती है तो हर मकान पे वो गोला पड़ता है, चाहे मच्छल हो, चाहे दुद्दी, चाहे पशवारी हो, चाहे ये थल्ली हो, चाहे रिंग बाला हो, पाइन हो, हर जगह को खतरा होता है। अब हम गवर्नमेंट से यही इस्तदा करते हैं आपकी टीम के वजह वसादत से कि हमें हर गांव में, हर घर में एक एक कम्युनिटी बैंकर होने चाहिए, जिससे हमारी जान महफूज रह सकती है।
गोलाबारी की वजह से यहाँ के लोग बहुत परेशान हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहें हम या गवर्नमेंट ऑफ यूटी जे एंड के का कहेंगे हम, पिछले साल एक दो साल से यहाँ पे जो बैंकर बने हैं पीडी बैंकर, मेरे भाई का अभी कहना था कि उनको तैयार किया जाएगा, लेकिन कहाँ बैठेंगे उनमें? उनमें पानी घुस रहा है, उनमें पानी ही पानी है। ठेकेदारों ने तो अपना पैसा वसूल कर लिया है, लेकिन उनकी तरफ किसी ने कोई तवज्जो नहीं दिया है। Are and B department ने उनको फंड्स दिए हैं, जिसकी बिना पर उन लोगों ने, ठेकेदार लोगों ने अपना काम किया है, लेकिन काम क्या हुआ है, जितनी भी पीढ़ियां यहाँ पे बनी है उनमें ज़्यादातर पीढ़ियों में पानी घुसा है। अब अगर गोलाबारी शुरू हो गई तो यहाँ के लोग कहाँ जाएंगे? डिप्टी कमिश्नर के पास जाएंगे तो वो उनको जगह नहीं देगा। तो ऊपर से यहाँ पे जब एलओसी से सीज फायर वायलेशन होगा तो यहाँ के लोगों का जीना बिल्कुल दुश्वार होता है। यहाँ के लोग मुसीबत में जूझ रहे हैं। उस टाइम जंगल में जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? ना तो घरों में जगह मिल रही, ना कहीं मिल रही है। पिछले साल भी मेरे दोस्त का बाप शेलिंग से मर गया यहाँ थली में, इतनी गोलाबारी हो गई कि उसका जान बचाना दुश्वार हो गया। बाद में उनके दो बच्चे भी थे जिनको यहाँ पे ट्रीटमेंट नहीं मिला, ट्रीटमेंट की वजह से वो भी दोनों बेचारे मर गए। गोलाबारी की वजह से हम लोगों को बहुत मुसीबत हो रही है यहाँ पे। अब मैं और क्या कह सकता हूँ कि मैं आपकी वसातत से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि हम लोगों का ख्याल रखें ताकि हम लोग भी जीना चाहते हैं। अगर गोलाबारी से ही मरना है तो ठीक है, अगर हम लोगों का और कोई चारा होता, मतलब उसके लिए बंकर, बिल्कुल कोई सेफ जगह होती तो हम लोग भी बच सकते। और एक बात और मेरी ये भी है कि हम लोगों की तरफ, खासकर मैं रूबरू टीम की तरफ से गवर्नमेंट को तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ, खासकर डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा के मतलब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को मैं तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ कि आज सर खुद वो जायजा ले, ताकि मैं झूठ बोल रहा हूँ या सच बोल रहा हूँ, उन पीढ़ियों में पानी घुसा है या नहीं घुसा है। बाकी शुक्रिया।
यह गोलबारी गसान या कह चीज़ गसान अस मतलब हज प्रॉब्लम हज गसान ये। हालांकि मतलब ये जन अस बेहमो सेफ जगह कुन जाए या कह चीज़ ये सह जाई ये सह जगह ओस कुन जाए तो बेहमो कत जाए। मतलब अस मतलब पीढ़ी बनामच या कह चीज़ बनोमुत अस ये, मतलब तिमन मज अगर अचो तथ मज मतलब चारवोय तो, हालांकि चारवोय हेक तथ मज बिहत किहीन हज, तो इंसान कत हज बेहन तथ मज हज। मतलब तथ वह दपे क्या थोमुत अत पावर फिटिंग या कह चीज़ न कुन पावर फिटिंग न तथ कुन कह कस खनी। मतलब सन मेनिस गामस मज वनकस बनेमच हज ज़ पीढ़ी हज नेर वनकस तह दियो तुम नज़र, तुम बिल्कुल हज खस्ता। क्या बिल्कुल हज खस्ता, मगर ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा ये तथ मज तथ पीढ़ी मज गसन नफर वुह या त्रिह गसन एडजस्ट हज, मतलब गाम कोत हज गि।
जब यहाँ पे गोलाबारी होती है तो हमारे दिलों में काफ़ी खौफ होती है। तो मेरी मेरी यही गवर्नमेंट इंडिया से यही गुजारिश है कि अगर वो सीज़ फायर करके यहाँ के लोगों को और पाकिस्तान और हिंदुस्तान को आपस में बात करना चाहिए, ताकि जो ये जो फायरिंग है, जो हमारी ये वायलेशन है, ये ये बंद हो सके।
पूरे जो मचल इलाके के रहने वाले लोग हैं, पूरे मचल इलाके के लोग दिल से दाव देते हैं और खैर मकदम भी करते हैं कि यहाँ के यहाँ के जो पसमांदा इलाका है, इस इलाका भी कोई ख्याल रखा है। तो मकसद ये है कि हमारी जो आने वाले नस्लें हैं, जो हम हमारे यहाँ ज़िंदगी बसर हम कर रहे हैं, जो गोलाबारी चल रही थे, तो इसकी वजह से हमारी ज़िंदगी कठिन हो रही है। यहाँ बहुत सारे जानें चली गई, जिसके दौरान 2005 में टीसेंट में चूटीवारी जो जिसका नाम कहते हैं सर, पूरा इलाका नौ गाँव हम यहाँ मुश्तमिल है। तो नौ गाँव में से कम से कम बैंकर तो दिया है गवर्नमेंट ने। ये नहीं सोचा कि हमने बैंकर दिए, लेकिन वो बैंकर तो काबिल है नहीं। अब जो बैंकर दिए हैं उनके काबिल हम है नहीं। क्यों नहीं? वजह यह है कि एक गांव में दो दो दिए, एक सौ सत्तर चूल्हे रहते हैं, तो बताओ कि हम कहाँ जाएंगे। अब हमारी कोशिश है कि हम ये शुक्रगुजार कर रहे हैं कि अगर हमारे साथ ऐसी बात होंगे, ये जो हमारे गवर्नमेंट हैं, पाकिस्तान और इंडिया जो आपस में छेड़ कर रहे हैं, अगर ये सलाह करेंगे, मशवरा करेंगे, ये गोलाबारी बंद हो जाएंगे तो हम भी शांति से रहेंगे। इसकी वजह यह है कि हमारे ऊपर बहुत सारे नुकसान उठाना पड़ता है। जैसे हमारा ये, ये जो पिछला हुआ इलाका है, यहाँ बहुत सारे जो मजदूरी कर रहे हैं, जैसे ग्रेजुएट हैं, तो ग्रेजुएट लोग कहाँ जाएंगे? अब मजदूरी, मजदूरी के लिए वो कहाँ जा सकते हैं? लेकिन बात यह है कि अगर यहाँ फौज नहीं हो स-, होता तो यहाँ तो मुझे ये भी, ये आज तक ये भी समझ आता है कि यहाँ सड़क भी नहीं होता, लेकिन ये बदौलत है फौज का। दूसरी बात यह है, अगर कोई मिनिस्टर भी आता है, वो चाहता है पहले वोट चाहिए, उसने ये, वो ये दिलास देता है कि मैं खंबे लगाऊंगा, पावर दे दूंगा, ये अपने अपनी जगह में जो कुछ जो बड़े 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 जो अफसर लोग हैं वो, वो सोचते हैं कि ये लोग हमारे हाथ में होनी चाहिए। और जब वोट लेने आ रहे हैं तो पूरे गांव सम, पूरे इलाका होता है, यहाँ जो बैठा हुआ इलाका होता है, अनपढ़ इलाका है, मान लो ये अनपढ़ है, अनपढ़ नहीं है लेकिन जानकार बहुत है, आप कहाँ जाएंगे? मोदी जी को ये भी होना चाहिए कि हम जो पिछले इलाका जो पड़ा हुआ इलाका है, मैं उनके पास भी जाऊंगा, एक, एक दिन उनके पास भी जाऊंगा कि मैं देखूंगा वहाँ क्या हाल है। लेकिन जगह ये है, ये पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ है, लेकिन इस बदकिस्मती की वजह से यहाँ के लोग फौज के साथ कंधे से कंधा लेकर काम करता है। ग्रेजुएट लड़का काम कर रहा है आज कहाँ, यहाँ ग्रिप में, लेकिन ये महसूस नहीं है, एक अफसर को ये पता नहीं है कि जो मेरा जो बच्चा है, मेरा जो लड़का वहाँ काम कर रहा है वो किसी के काबिल है, या वो लड़का आ रहा है यहाँ किसी अफसर के साथ, कोई अफसर होता है उसके साथ लेता है कोई मान लो जिम्मेदारी, इसको लगाओ यहाँ ग्रिप के, ग्रिप वाले काम कर रहे हैं, या कोई और कोई रोड का मसला होगा उसको काम करने के लिए इजाज़त दीजिए। लेकिन हम इन इसकी बदौलत की वजह से जो यहाँ अफसर लोग हैं, जो हमारे डिस्ट्रिक्ट अफसर हैं, उसको भी ये ख्याल होना चाहिए कि हमारा जो यहाँ पसमांदा इलाका है उसका ध्यान दीजिए।
मच्छल सेक्टर में तिजारत और सयाहत को फ़रोग देने के लिए इंतज़ामिया को क्या इकदामात उठाने चाहिए?
टूरिज्म डिपार्टमेंट अगर यहाँ तवज्जो दे, दे देगी तो यहाँ की बेरोज़गारी भी ख़त्म हो सकती है, क्योंकि ये जो यहाँ की जो प्लेस है ये टूरिज़्म के काबिल है। यहाँ जो रिंग बाला मच्छल रिंग बाला एक टूरिस्ट प्लेस है, मच्छल भी टूरिस्ट प्लेस है, यहाँ हर एक गांव टूरिस्ट प्लेस के काबिल है। अगर गवर्नमेंट हमारी टूरिस्ट मतलब टूरिस्ट प्लेस यहाँ लगाएगी, हट्स बनाएगी, तो यहाँ तो टूरिज़्म का जो हर जगह में जैसे कि गुलमर्ग में टूरिज़्म जाते हैं वहाँ तो डेवलपमेंट ही डेवलपमेंट है। अगर यहाँ टूरिज़्म आते तो यहाँ भी डेवलपमेंट है, हर एक नौजवान को रोज़गार मिलता उससे। अगर हम तो गवर्नमेंट को ये बताना चाहते हैं कि यहाँ टूरिज़्म लगाए, हर गाँव में टूरिस्ट आए और हर बेरोज़गार को रोज़गार मिल सकती है उससे।
जैसे कि ये इस सवाल का ताल्लुक है कि तिजारत या सयाहत को फ़रोग़ देने से यहाँ के नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा हो जाएंगे। जैसे कि एक खूबसूरत सीनरी है यहाँ पे, लेकिन बदकिस्मती की वजह से अभी तक यहाँ पे कोई भी टूरिज़्म वाले नहीं आए। यहाँ हम देखना चाहते हैं कि ताकि यहाँ के रोज़गार लोग बच्चों के लिए, यहाँ नौजवानों के लिए जो पढ़े लिखे हैं उनके लिए रोज़गार के मौके पैदा हो जाएंगे। और इसके लिए जो जम्मू एंड यूटी को, जो गवर्नर इंतज़ामिया को इसके लिए ठोस इकदाम उठाने चाहिए ताकि यहाँ भी टूरिज़्म आए और यहाँ के लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुँच सके।
इतना खूबसूरत इलाका होने के बावजूद भी यहाँ पे अभी तक टूरिज़्म का कोई प्रोग्राम नहीं हुआ है। हमारे वादी लोलाब से, डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा से यहाँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो टाटा सुमो में घूमने आ रहे हैं। यहाँ रिंगबाला, पुशवारी, मच्छिल हर जगह का दौरा करते हैं। उनको वो जगह पसंद आई है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को अभी तक कोई मशवरा नहीं आया है कि मच्छिल को टूरिज़्म का एक जगह करार दिया जाएगा। ये हम लोगों की बदकिस्मती है। अगर यहाँ पे टूरिज़्म लग जाता तो यहाँ के जो नौजवान थे वो भी कुछ ना कुछ तरक्की कर सकते थे।
टूरिज़्म के बारे में हम बहुत कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ बहुत सारे लोग आए थे देखने के लिए, लेकिन ये जो हमारा इलाका है बहुत खूब खूबसूरत इलाका है। यहाँ इलाके में जो जड़ी बूटी होती है उसके काबिल भी यहाँ है, लेकिन जड़ी बूटी क्या है, सलाजीत होता है, मोम पत्थर होता है और बहुत से जड़ी बूटी होती है, लेकिन यहाँ के काबिल ये जो इलाका है ये टूरिज़्म के काबिल है। हम गवर्नमेंट को अपील कर रहे हैं कि यहाँ के जो रोज़ बेरोज़गार लड़के हैं, अगर टूरिज़्म यहाँ चलना चाहिए, यहाँ चलना चाहिए, क्योंकि हम गुजारिश कर रहे हैं गवर्नमेंट को यहाँ जो बच्चे बेकार हैं उनका भी हौसला बुलंद हो जाए।
यही धोखा आपने समझा। पहले आपने जब बोला सत्तर साल में क्या हुआ, सत्तर साल में यही हुआ। हमारी जब हुकूमत थी हम उनको बोल रहा था जैसा गुलमर्ग बनाया, जैसा कहीं और और जगह पर बनाया, पहलगाम बनाया, वैसा इसको भी बनाओ, ये भी सुंदर जगह है। मगर उन्होंने बोला हम कुपवाड़ा का हम मिनिस्टर बन गए, हम वहीं का बना देगा। ये पसमाना रहा, इसको देखा नहीं। अभी ये कुछ नहीं, इससे आगे आप अगर जनाब निकलेगा ना, उसको आई बी बोल रहे हैं हम, सीजेड बोल रहा है, आप बोलेगा हम घर नहीं जाएगा, इतना खूबसूरत जगह है। अगर इधर भी देगा, इसमें से भी हमें को बहुत रोजगार मिल जाएगा। बहुत हमारा नौजवान लड़का है ना, उसमें हौसला अफजाई हो जाएगा। जब किसी का दिमाग में कुछ मतलब थोड़ा जो बेरोजगार है, ये इसने मतलब ग्रेजुएशन किया, इस बेचारे को कुछ नहीं मिला, ये रोड पर काम कर रहा है, अगर इसको दस ही हजार गवर्नमेंट देगा, नौकरी मिल जाएगा, इज्जत का ये भी, ये भी चैन से रहेगा। तो ये फील होता है ना, ये फील होता है।
क्या लगता है आपको, सयाहत को अगर फ़रोग दी जाए तो क्या उससे दरअंदाजी में कमी वाक़े होगी?
मैं कह रहा वसूख से ये कहता हूँ, गुलमर्ग से बढ़कर मैं अपनी इस एरिया को मानता हूँ। बस हमारी यही तमन्ना है कि एक बार यहाँ टूरिज़्म लग जाए, लोग भी बेरोज़गार जितने भी यहाँ पढ़े लिखे हैं, ताकि वो उस काम में लग जाए। जब वो काम में लग जाएंगे, दरअंदाजी किस बात की? जब वो अपने अपने काम में लग जाते हैं, सब कुछ भूल जाएगा, वो अपने कारोबार करेंगे, अपने घर वालों को भी तरजीह देंगे, अपने आप को भी तरजीह देंगे, तो उनकी ज़िंदगी बसर होगी। तो दरअंदाजी किस बात की? मैं कहता हूँ ये अमन इलाका है, यहाँ पर अमन है, आज भी है, इंशाअल्लाह आइंदा भी होगा। बस एक फ़र्क मुझे मिली, मैं सबके आपको सबके सामने आपको ये बात कहना चाहता हूँ। फ़र्क ये है, जो हमारे सियासतदानों को हमें हमारे जहन में ये बात डालनी थी या हमारे लिए कुछ करना था, उसके बावजूद उन्होंने हमारे साथ वो बात आज तक नहीं कही जिससे हमारे ये नौजवान तरक्की कर सकें। यहाँ पर अगर कुछ भी है थोड़ा सा, वो इंडियन आर्मी करती है, ये वो हमारे नौजवानों को अपने अपने कैंपों में लाकर उनको ट्रेनिंग देती है, उनको सिखाते हैं कि आपकी ज़िंदगी कैसे बसर हो सकती है। महीने में कम से कम हफ्ते में वो सिखाते हैं, ताकि उससे हमें थोड़ा सा ये पता चल जाता है, अगर कहीं भर्ती होती है तो कुछ लोग, कुछ लड़के तैयार होते हैं। लेकिन हमारी यही गुजारिश है कि हर एक का हक बनता है कि हमारे जवानों के लिए कुछ सोचो खुदा के राह, कि नौजवान यहाँ पढ़े लिखे तो हैं, लेकिन बस साल रह गया, तीस साल से आगे हो गए, वो हम अनपढ़ से भी बदतर हो जाएगा। बस हमारी यही गुजारिश है, हमारे इन लड़कों के लिए कुछ सोचो खुदारा, खुदा का खौफ खाकर, ताकि उनके उनके माँ बापों ने ये तो अपने दिल में यही तमन्ना की थी कि मेरा लड़का पढ़ेगा, नौकरी करेगा, ताकि मैं भी जी सकूं इस दुनिया में। क्या हमारा हक नहीं है कि हमारे लड़के पढ़ के ऐसे ही बेरोज़गार रहे? बस मेरी गुजारिश यही है कि एक बार सोचो और हमारे इन नौजवानों को किसी रोज़गार में भी लगाओ। हम नहीं कहते इनको डीसी बनाओ, हम कहते हैं नॉर्मल सिपाही तो बनाओ कम से कम। ये सिपाही से बढ़कर काम करते हैं हमारे नौजवान, चाहे किन इन ऐसे ऐसे बॉर्डर पर चढ़ते हैं लोड लेके, जब ये लोड लेके चढ़ सकते हैं, क्या ये ड्यूटी नहीं दे पाएंगे? बस मेरी यही गुजारिश है, मत करो खुदारा, खुदा का खौफ खाओ और हमारे जवानों के साथ इंसाफ करो, ताकि हमारा भी चूल्हा जल सके।
टूरिज्म अगर यहाँ लग जाएगा ना जनाब, एक मच्छिल मेला एक यहाँ खड़ा किया, उसमें बहुत हौसला अफजाई होगा। ऐसा अगर टूरिज्म यहाँ लग जाएगा कि जो मतलब दराज जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा कमी आएगा, क्यों इलाका भी बहुत सुंदर जगह है, इससे बढ़कर यहाँ आबी माना जाता है, सीजट वगैरह बहुत बहुत सुंदर आया। कुछ लोग आया जो वहाँ गया, उन्होंने बोला यहाँ यहाँ क्यों नहीं दिया टूरिज्म, यहाँ सबसे बढ़िया इलाका है, मगर किसी ने इस इलाके की तरफ देखा नहीं। हमारा गुजारिश है अपनी गवर्नमेंट को, गुजारिश रिक्वेस्ट, यहाँ भी देखो और खुदा की तरफ भी देखो, इस इलाके की तरफ देखो। हमारे भी बहुत नौजवान बेरोजगार है, इधर बेकार है, रोड में काम करता है। अगर टूरिज्म हो जाएगा उससे हमें को बहुत फायदा होगा। और सबसे हमारा एक रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट की, 2006 में जैसा 2007 में एक ग्राउंड भर्ती यहाँ हुआ, उसमें हमारा नौजवान बहुत गया था। अभी एक भर्ती वो यही मचल सेक्टर में होना चाहिए कि ग्राउंड भर्ती कि हमारा ये नौजवान लड़का है ना, ये जाएगा।
नाजरीन, लोगों के मसले मसाइल सुनकर वक्त कैसे गुजर गया पता ही नहीं चला।
आप भी हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। हमारा पता आपकी टीवी स्क्रीन पे आ रहा है।
तो दीजिए रूबरू की पूरी टीम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।
कोरोना वायरस जैसी वबा से बचने के लिए गैर ज़रूरी सफ़र से बचें। नाकाबिल तनसीख समाजी तकरीबात में कम से कम मेहमानों को मदऊ करें। हर तरह के हजूम से बचें। दुकान पर सारिफीन को गैर ज़रूरी तौर कोई भी चीज़ छूने न दें। हर वक्त मास्क का इस्तेमाल करें। अगर किसी ने मास्क न पहना हो तो उसको पास न आने दें। सैनिटाइजर हमेशा साथ रखें और इसका मुतवातिर इस्तेमाल यकीनी बनाएं।